सांसत दिपेंदर हुडड़ा ने हरियाना वोकेशनल टीचर्स की मांगों का पूर्ण समर्थन करते हुए कहा कि वोकेशनल टीचर्स से लंबी बादचीत के बाद जब सरकार ने मांगों को स्विकार कर लिया है तो फिर उसे लागू क्यों नहीं कर रही यदि प्रदेश सरकार ऐसा ही करती रही तो आम जनता का बचा खुसा विश्वास भी पूरी तरह खत्म हो जाएगा उन्होंने का कि सरकार एविलम वोकेशनल टीचर्स की सभी मांगों को पूरा करे आज दिल्ली अवास पर हर्याना वोकेशनल टीचर्स का एक परतिनीदी मंडल सरकार की वादा खिलाफी को लेकर सांसथ दिपेंदर हुड़ा और अपने साथ हो रहे अन्याय के बारे में बताया इस दोरार वोकेशनल टीचर्स ने अपनी मांगों को समर्थन में खून से लिखी भावात्मक चिठी भी उन्हें सोपी इस पर सांसद ने पुन साहनुबूती व्यक्त करते हुए उनकी सभी मांगों को विस्तार से सुना और उन्हें जायज बताते हुए बहा की सरकार हर वर्क से वादा खिलाफी कर रही है हर्याना वोकेशनल टीचर्स के परतिनीदी मंडल ने बताया कि पिछले करीब 50 दिनों से पंच कुला मेवे एनिस्चित काली धरने पर है उनकी परमुख मांगिया है कि समझोते के मुताबिक सरकार उन्हें हर्याना रोजगार निगम के माध्यम से रखने की वजाए सभी 278 वोकेशनल टीचर्स को विभाग के पदों पर मर्ज करें क्योंकि वे स्कूलों में गुरूप B के समान अंतर कारियरत हैं नै की गुरूप C या D के समान अंतर के अलावा सभी 278 वोकेशनल टीचर्स के लिए समान वेतन लागू किया जाए 37 वा नियम अवली 2013 लागू कर सभी वोकेशनल टीचर्स को 28 वर्स आयू तक जोब सिक्योर्टी दी जाए परतिनिदी मंडल में शामिल लोगों ने बताये कि सम्मन्द में विभाग या मंतरी से लेकर जिमेदार अधिकारियों तक से सहमती बन गई थी विभाग में मर्जिंग को लेकर कम्प्यूटर टीचर्स की तरज पर NSQF प्रोजेक्ट में थी SSVHSC स्कीम के तहत रखने की बात पर 13 जुलाई 2019 को महर लग चुकी थी इसके बाद हर्याणा सरकार के आस्वसन पर पंचकुला के हैफट ग्राउंड में चल रहा एनिश्चित कालिन धरना खतम कर दिया गया था सरकार के परतिनेदियों ने यह भी गोशना की थी कि अपरेल 2020 स्कूल के नए सत्र से वोकेशनल टीचर्स की नियुक्ती विवाग के माद्दिम से होगी मगर दो साल बीच जाने के बाद भी सरकार ने अपना वादा नहीं निभाया 22 जिलों के वोकेशनल टीचर्स ने इन वर्सों में जिले से लेकर चन्रिगर तक गुहार लगाई तेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हुई जिससे मजबूर होकर वोकेशनल टीचर्स को 28 अक्टूबर 2020 से दुबारा सड़कों पर उतरना पड़ा हला बोल हर्याणा